आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने युवा दिवस पर कहा कि भारत बन चुका है दुनिया का सबसे बड़ा विनिर्माण केंद्र। प्रदेश भर में युवा दिवस पर हुए विभिन्न आयोजन, मुख्यमंत्री ने भोपाल में किया योग। मध्यप्रदेश राज्य न्यायिक अधिकारियों का दसवां वार्षिक सम्मेलन कल से भोपाल में होगा। और नीमच जिले की ग्राम पंचायत अल्हेड़ बनी सीसीटीवी कैमरे वाली पहली ग्राम पंचायत। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि भारत आज दुनिया का सबसे बड़ा विनिर्माण केंद्र बन चुका है। उन्होंने कहा कि आज देश दूरसंचार क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है। प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र के नासिक में सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि भारत आज विश्व की पांच शीर्ष अर्थव्यवस्थाओं में से एक है।
हमारे देश के ऋषियों, मुनियों, संतों से लेकर सामान्य मानवी तक सभी ने हमेशा युवा शक्ति को सर्वोपरि रखा है। श्री अरविंद तो कहते थे कि अगर भारत को अपने लक्ष्य पूरे करने हैं तो भारत के युवाओं को एक स्वतंत्र सोच के साथ आगे बढ़ना होगा।
पांच दिन के महोत्सव की थीम है मेरा भारत विकसित भारत एट द रेट दो हजार सैंतालीस युवाओं द्वारा युवाओं के लिए। प्रधानमंत्री ने युवा महोत्सव की शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि मेरा सबसे ज्यादा भरोसा युवाओं पर है। उन्होंने कहा कि माय भारत की स्थापना के पिछहत्तर दिनों के बाद एक करोड़ युवा इससे जुड़ गए हैं। प्रधानमंत्री ने आज मुंबई में देश के सबसे बड़े पुल अटल बिहारी वाजपेयी सिवरी नहावा शेवा अटल सेतु और एक बड़ी बुनियादी परियोजना का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव राष्ट्रीय युवा दिवस के उपलक्ष्य में सुभाष शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय भोपाल में सामूहिक सूर्य नमस्कार कार्यक्रम में शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री श्री मोदी के नेतृत्व में भारत पूरे विश्व में अपनी गरिमा बढ़ाने में सफल रहा है। प्रधानमंत्री अपने निर्णयों से रोमांचित करते हैं। युवा हो या बुजुर्ग, सभी वर्गों से आसानी से जुड़ जाते हैं। उनके नेतृत्व में भारत रक्षा के क्षेत्र में, खेल के क्षेत्र में और अन्य क्षेत्रों में निरंतर आगे बढ़ रहा है।
सागर में खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने पीटीसी ग्राउंड में सूर्य नमस्कार में हिस्सा लिया। यहाँ मलखंब के खिलाड़ियों ने अद्भुत प्रदर्शन किया। खंडवा में कार्यक्रम का आयोजन शासकीय सीएम राइज उच्चतर माध्यमिक विद्यालय आनंद नगर में किया गया। शिवपुरी में स्कूली बच्चों सहित अन्य गणमान्य नागरिकों ने योग किया और योग को बढ़ावा देने की पहल की। बैतूल में परीक्षा मित्र कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें विद्यार्थियों को परीक्षा के भय से मुक्त होने के सुझाव दिए गए। शहडोल में सड़क सुरक्षा सप्ताह को लेकर रैली निकाली गई। मैहर में अनवरत सफाई अभियान चला कर तालाब को स्वच्छ करने का आह्वान किया गया। मंदसौर में नियमित योग साधकों ने घर और गार्डन में जाकर योग किया। धार में लोकगीत संगीत पर आधारित सांस्कृतिक आयोजन भी हुए। अनूपपुर जिले में विभिन्न विकासखंडों के सैकड़ों युवाओं ने भाग लिया। निवाड़ी में भात फेरी निकली और उसके बाद सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने आज आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया। परीक्षण के दौरान ओडिशा के चांदीपुर तट पर एकीकृत परीक्षण परिसर से बहुत ही कम ऊंचाई वाले मानव रहित लक्ष्य पर निशाना साधा गया। इस मिसाइल प्रणाली द्वारा निर्धारित लक्ष्य को सफलतापूर्वक भेदा गया और उसे नष्ट कर दिया गया। मिसाइल के सफल परीक्षण ने इसके सभी उद्देश्यों को पूरा किया है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधिपति संजीव खन्ना के मुख्य आतिथ्य में कल से भोपाल में मध्यप्रदेश राज्य न्यायिक अधिकारियों का दसवां वार्षिक सम्मेलन आयोजित होने जा रहा है। दो दिवसीय सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य मध्यप्रदेश न्यायिक सेवा के न्यायाधीशों का न्यायदान के संबंध में कौशल विकास के लिए समुचित मार्गदर्शन देकर भविष्य के लिए योजनाओं को तैयार करना है। लगभग 1600 न्यायिक अधिकारी सम्मेलन में शामिल होंगे। सम्मेलन में artificial intelligence and social media के न्यायपालिका पर प्रभाव विषय पर सत्र का आयोजन भी होगा। नीमच जिले की मनासा जनपद की ग्राम पंचायत अल्हेड़ सीसीटीवी कैमरे वाली पहली ग्राम पंचायत बन गई है। यहाँ करीब 25 स्थानों को चयनित कर 4 मेगापिक्सल के आईपी कैमरे लगाए हैं। इससे दिन और रात दोनों में बेहतर पिक्चर क्वालिटी के साथ वॉइस रिकॉर्डिंग भी होगी। कैमरों के माध्यम से गांव के सभी प्रवेश द्वार, मुख्य चौराहा और मुख्य मंदिर को कवर किया गया है। स्कूल और आंगनवाड़ी के बाहर विशेष रूप से कैमरे लगाए गए हैं ताकि बच्चों की सुरक्षा बनी रहे। सीसीटीवी कैमरे की निगरानी हेतु ग्राम पंचायत भवन में कंट्रोल रूम बनाया गया है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा में पशुपालन विभाग द्वारा दुर्घटनाओं से बचाव के लिए गायों के सींगों पर रिफ्लेक्टर लगाए जा रहे हैं। सागर में तकनीकी शिक्षा कौशल विकास एवं रोजगार विभाग द्वारा युवाओं के लिए उद्यमिता विकास एवं करियर मार्गदर्शन योजना का कार्यक्रम रखा गया। खंडवा जिले में आज विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत खालवा जनपद पंचायत के ग्राम पंचायत लखनपुर बंदी और ग्राम पंचायत महेलू में शिविर का आयोजन किया गया। मंदसौर में जिला स्तरीय रोजगार एवं स्वरोजगार मेले का आयोजन शासकीय आईटीआई में किया गया। इसमें चौदह कंपनियों ने भाग लिया। सीहोर जिले के शहरी क्षेत्र में विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ शाहगंज नगर में सांसद रमाकांत भार्गव की उपस्थिति में हुआ। शिवपुरी जिले में निर्वाचन आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार विशेष निर्वाचक नामावली के पुनरीक्षण कार्यक्रम शुरू हो गया है। इसमें 22 जनवरी तक मतदाता सूची में नाम जोड़ने हटाने के लिए आवेदन किए जा रहे हैं। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।